हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज हम आपके साथ एक बहुत ही सुंदर गले का डिज़ाइन लेकर आए हैं। इस तरह हमने पहले कपड़ा ले लेना है। ये कपड़ा 11 बाय 11 इंच का हमने लिया है। इसके नीचे फ्यूज़ पेपर लगा लिया है। ज़्यादा टाइम आपका नाक ख़राब करते हुए हम सीधा गले के डिज़ाइन की तरफ चलते हैं। यहाँ पे हमने तीन इंच पहले गले की चौड़ाई लगा ली है और गले की डीपनेस आप अपने हिसाब से लगा सकते हैं। इस तरह हमने सात इंच गला डीप लगा लिया है। इस तरह हमने इसको वी का शेप देना है। ये जो गले का डिज़ाइन बनेगा ये वी शेप में बनेगा। अब इसके साथ हम डेढ़ इंच की पट्टी चला लेंगे। अगर आप इस इस गले को गोल में बनाना चाहते हैं या किसी और शेप में बनाना चाहते हैं वो भी बना सकते हैं। तो डेढ़ इंच की पट्टी आपने इस तरह पहले चला लेनी है। अब इसके साथ एक निशान सीधा लगा लेंगे। इस तरह स्केल रखते हुए नीचे की तरफ ये थोड़ा बड़ा हो जाएगा, साइड में ये डेढ़ इंच का रहेगा। इस तरह लाइन सीधी खींच देनी है आपने, ये कॉर्नर तक आ जाएगा। अब इसको आपने डबल में कैसे करना है, इसको पहले फोल्ड कर लीजिए उल्टी साइड और इसको थोड़ा टैप कीजिए। जब इस तरह आप टैप करोगे तो ये जो डिज़ाइन है दूसरी साइड भी विजिबल हो जाएगा। इसको हमने इस तरह ड्रॉ कर लिया है। अब इसकी कर लेते हैं कटिंग। ये जो पट्टी है ये तकरीबन हमारी सवा इंच की रह जाएगी। डेढ़ इंच की हमने टोटल ली है। इसको हम फोल्ड करके पहले प्रेस कर देंगे। इस तरह हम दो दो पॉइंट की पट्टी को फोल्ड करेंगे और इसे प्रेस कर देंगे। प्रेस करने के बाद ये बिल्कुल अच्छी तरह सेट हो जाएगी। आपको बार बार फोल्ड करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी और डिज़ाइन बनाना बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा। नीचे से आपने इसका कॉर्नर अच्छी तरह पहले सेट कर देना है। तो देखिए अब हमने ये डोरी ली है, गले की सेटिंग हमने कर ली है। डोरी की जो लंबाई है वो दो इंच रखिएगा। दो इंच की इस तरह आपने पट्टियाँ कट कर लेनी है। ये डोरी बनाना बहुत ज़्यादा आसान है। अगर आपको नहीं आती है तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप वहाँ से सीख सकते हैं। इस तरह आपने दो दो इंच की बहुत सारी पट्टियाँ कट कर लेनी है। तो इस तरह मैंने काफ़ी सारी डोरियाँ कट की हैं क्योंकि डिज़ाइन में काफ़ी सारी ये डोरियाँ लगने वाली हैं। आपने इस तरह कट करके इसको साइड पे पहले रख लेना है। आप डोरियों को इस तरह पहले फोल्ड करेंगे। फोल्ड करके इस तरह आपने राउंड में शेप में इस तरह कर लेना है और इसके ऊपर सिलाई लगानी है। दो डोरियाँ हमने ये इकट्ठी करके ली हैं। अब इसके ऊपर सिलाई लगा देते हैं। इसी तरह के ये बहुत सारे डिज़ाइन आपने बना के रख लेने हैं और आपको फिर लगाने में बहुत ज़्यादा ईजी हो जाएंगे। इस तरह पहले इसके ऊपर सिलाई लगा लेते हैं और इसी तरह हमने काफ़ी सारे डिज़ाइन बना लेने हैं। तो लीजिए ये हमने इस तरह सिल लिए हैं। सिलने के बाद इसको साइड में रख लीजिए। अब हम गले का शेप लेते हैं जिसको हमने ड्रॉ करके रखा हुआ है और प्रेस किया है। अब हम एक डिज़ाइन को इस तरह आधा इंच ऊपर से छोड़ते हुए लगाएंगे क्योंकि ऊपर का हिस्सा हमारा तीरे में भी आएगा, थोड़ा सा सिलाई में आएगा, तो आधा इंच आपने छोड़ देना है। और उसके बाद इसको डिज़ाइन को जितना आप दिखाना चाहते हैं दिखाइए। इसको रखते हुए थोड़ा थोड़ा एक एक पॉइंट का गैप देते हुए दूसरा लगाएंगे। इसी तरह आपने एक एक पॉइंट का गैप देते हुए इन सभी को लगा लेना है। इसको हम पहले कंप्लीट करते हैं एक साइड, इसी तरह दूसरी साइड लगा लेंगे। और इसको लगाना आपने बिल्कुल बराबर है, एक ये ना हो कि एक कम हो जाए एक ज़्यादा हो जाए, फिर उससे डिज़ाइन इक्वल नहीं आएगा। इस तरह दोनों साइड लगाकर आपको दिखाती हूँ।
तो देखिए ये सारी डोरियाँ हमने इस तरह लगा दी हैं। अगर अंदर की तरफ आपको ज़्यादा लग रहा है तो आप उसकी कटिंग कर सकते हैं। अब हम इसको शर्ट के ऊपर बनाएंगे। तो अब देखिए इसका लुक अभी से बहुत अच्छा आ रहा है। और कई लोगों को गला कट करने में दिक्कत आती है तो आपको गला कट करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप सीधा ही इसको ऐसे ही बना सकते हैं शर्ट के ऊपर। अब हम इसको बनाते हैं। शर्ट के ऊपर आपने सेंटर का निशान लगा लेना है और ये जो नेक कटिंग किया है इसको भी आपने सेंटर का निशान लगा लेना है। शर्ट का पीस अभी उल्टा रखेंगे और नेक को भी हम उल्टा रखेंगे। नेक भी हमने उल्टा रखा है और जो शर्ट का पीस है उसको भी उल्टा रखा है। अभी सेंटर से सेंटर मिलाते हुए इसके बीच में एक सिलाई लगा देंगे जिससे गला हमारा टेढ़ा नहीं होगा। ये जो बिगनर के लिए बहुत ही बेस्ट ट्रिक है। आप पहले सेंटर की एक बार सिलाई लगा दें, उसके बाद फिर गले को बनाना शुरू करें। अब हमने जो शेप के ड्रॉ किया है उसी शेप के ऊपर ऊपर सिल देंगे और सिलने के बाद इसकी करते हैं अंदर से कटिंग। अंदर से आपने दो पॉइंट कपड़ा छोड़ते हुए इसकी कटिंग कर देनी है और छोटे-छोटे नोचेस लगा लेने हैं जिससे हमारा ये फोल्ड करने में इजी रहेगा। कॉर्नर को आपने अच्छी तरह फिनिश करना है, इसी की वजह से आप में आपके गले में फिनिशिंग आएगी। अब कटिंग करने के बाद इसको इस तरह कॉर्नर को कट करेंगे। अब हम इसको सीधी तरफ पलटी कर लेंगे। अब देखिए इस तरह हमने इसको सीधी तरफ पलटी करना है और कॉर्नर पे एक सिलाई लगानी है। एक कॉर्नर पे सिलाई पहले लगाएंगे, उसके बाद गले को प्रेस कर लीजिए, फिर हम सेकंड सिलाई लगाएंगे। और देखिए इसका लुक बहुत ही ज़बरदस्त आता है, आप एक बार बनाकर देखिएगा। बिल्कुल सिंपल से जो सूट की लुक है वो बहुत ही सुंदर हो जाएगी। अब इसके पहले किनारे पे सिलाई लगाते हैं। अब एक सिलाई हमने लगा दी है। अब कपड़े को सेट करके हमने इस तरह बाहर की तरफ भी सिलाई लगा देनी है। यहाँ पे कोई झोल नहीं आना चाहिए और जो बीच का जो मार्क है वो आपस में मैच होना चाहिए, इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। अब देखिए सिलाई हमने लगा दी है। अब हम इसके अंदर मोती लगा देंगे। ये जो हमारा डिज़ाइन है इसके बीच बीच में आपने बिल्कुल बारीक मोती लगा देने हैं। पीछे की फिनिशिंग देखिए कितनी बढ़िया आई है और आगे से भी इसका लुक बहुत ही सुंदर आया है। आप यहाँ पे छोटे-छोटे मोती लगा दें और उसके बाद देखिए कितना ज़बरदस्त ये हमारा नेक बनकर तैयार हुआ है। आपको ये वीडियो कैसा लगा है हमें बताइएगा ज़रूर। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आगे हम किसी नए डिज़ाइन के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर और इसी तरह आप बने रहिएगा। Thank you.